परिजय सचिन विद्याले से घर बहुत उत्तेजित होकर लौटता है। वहाँ अपनी मा को बताता है कि उसकी कक्षा के बच्चों का चिकसक ने परिक्षन किया। वहाँ खुश है कि चिकसक ने उसे शारीरिक रूप से दुरुस्त और स्वस्त घोशित किया। लेकिन एक चीज उसे परिशान कर रही है। चिकसक ने उसकी लंबाई सेंटीमीटर में मापी और उसका वजन किलोग्राम में। वहाँ मापन की दो इकाईयों किलोग्राम और सेंटीमीटर के बीच अंतर जानना चाहता है। इस पार्ट में हम मापन के विभिन मातरकों के बारे में विस्तार से सीखेंगे। आव सीखें। विभिन मीटर मापकों को बताना। मीटर को सेंटीमीटर में बदलना। मीटर और सेंटीमीटर को जोडना और घटाना। किलोग्राम को ग्राम में बदलना। किलोग्राम और ग्राम को जोडना और घटाना। लीटर को मिलिलीटर में बदलना। लीटर और मिले लीटर को जोड़ना और खटाना मीटर मापक किसी वस्तू की लंबाई को मीटर और सेंटी मीटर में मापते हैं मीटर को मी या एम से व्यक्त करते हैं और किलो मीटर को किमी या के एम से किसी वस्तू का द्रविमान किलोग्राम और ग्राम में मापते हैं किलोग्राम को की ग्रा या केजी से व्यक्त करते हैं और ग्राम को ग्रा या जी से आयतन को लीटर और मिली लीटर में मापते हैं लीटर को ली या एल से व्यक्त करते हैं और मिली लीटर को मिली या एमेल से. मीटर का सेंटी मीटर में परिवर्तन. अब मीटर और सेंटी मीटर के संबंद को समझने का समय है. इसके बाद हम मीटर को सेंटी मीटर में बदलेंगे. एक मीटर बराबर सौ सेंटी मीटर होता है. तीन मीटर बराबर होगा तीन गुणा सौ बराबर तीन सौ यानि तीन सौ सेंटिमीटर परिवर्तन के साथ जोड़ हम मीटर को सेंटिमीटर में परिवर्तित करना जान गए हैं आईए अब मीटर को सेंटिमीटर में जोड़ना सीखें आईए 4 मीटर और 300 सेंटीमीटर को जोड़ें आईए पहले मीटर को सेंटीमीटर में परिवर्तित करें 4 मीटर बराबर 4 गुणा 100 सेंटीमीटर बराबर 400 सेंटीमीटर 4 मीटर धन 300 सेंटीमीटर बराबर 400 सेंटीमीटर धन 300 cm बराबर 700 cm परिवर्तन के साथ घटाव आईए अब घटाव पर चलें आईए 5 मीटर से 700 cm घटाएं 5 मीटर बराबर 5 गुणा 100 cm बराबर 500 cm 700 cm रिण 5 मीटर बराबर 700 cm रिण 500 cm बराबर 200 cm किलोग्राम का ग्राम में परिवर्तन एक किलोग्राम बराबर 1000 ग्राम होता है इसलिए 5 किलोग्राम चावल के थैले के वजन को निम्न प्रकार से मापा जा सकता है 5 किलोग्राम बराबर 5 गुणा 1000 ग्राम जो की बराबर है 5000 ग्राम के परिवर्तन के साथ जोड आईए अब 7 किलोग्राम को 700 ग्राम से जोड़ें आईए पहले किलोग्राम को ग्राम में बदलें एक किलोग्राम बराबर है 1000 ग्राम के साथ किलो ग्राम बराबर होगा साथ गुणा एक हजार ग्राम के, जो की बराबर है साथ हजार ग्राम के. साथ किलो ग्राम धन साथ सो ग्राम बराबर साथ हजार ग्राम धन साथ सो ग्राम बराबर साथ हजार साथ सो ग्राम. परिवर्तन के साथ घटाव आईए घटाव करें आईए 7000 ग्राम को 9 किलो ग्राम से घटाएं 9 किलो ग्राम बराबर 9 गुणा 1000 ग्राम बराबर 9000 ग्राम 9 किलो ग्राम रिण 7000 ग्राम बराबर 9000 ग्राम रिण 7000 ग्राम बराबर 2000 ग्राम लीटर का मिलिलीटर में परिवर्तन सोनम 3 लीटर पानी प्रति दिन पीती है तो बताईए सोनम कितने मिलिलीटर पानी प्रति दिन पीती है एक लीटर बराबर 1000 मिलिलीटर के तीन लीटर बराबर तीन गुणा 1000 मिलिलीटर बराबर 3000 मिलिलीटर अताह सोनम प्रति दिन 3000 मिलिलीटर पानी पीती है परिवर्तन के साथ जोड और घटाव सोहा की बोतल में 2 लीटर पानी आता है सोहा ने 500 मिलिलीटर पानी पी लिया और उसके दोस्त गोविंद ने 700 मिलिलीटर पानी पी लिया आईए पता करें कि सोहा की बोतल में कितना पानी बचा है बोतल में कुल पानी बराबर दो लीटर, बराबर दो गुणा एक हजार मिलिलीटर, बराबर दो हजार मिलिलीटर, कुल खर्च हुआ पानी बराबर पान सो मिलिलीटर, धन साथ सो मिलिलीटर, बराबर बारा सो मिलिलीटर, बोतल में बचा हुआ पानी बराबर 2000 मिली लीटर, रिन 1200 मिली लीटर, बराबर 800 मिली लीटर हमने क्या चर्चा की? किसी वस्तू की लंबाई को मीटर और सेंटीमीटर में मापते हैं एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर मीटर और सेंटीमीटर का जोड और घटाव मातरकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है किसी वस्तू का द्रविमान किलोग्राम और ग्राम में मापते हैं एक किलोग्राम बराबर 1000 ग्राम किलोग्राम और ग्राम का जोड और घटाव मात्रकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है आयतन को लीटर और मिली लीटर में मापते हैं एक लीटर बराबर एक हजार मिली लीटर लीटर और मिलिलीटर का जोड और घटाव मात्रकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है